नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार साल 2024 को ध्यान में रखकर प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। हालांकि वो सपना पूरा हो पाएगा या नहीं, इसमें दो राय है, लेकिन एक बात तो है कि क्या वाकई बिहार में आरजेडी वर्सेस जेडीयू के बीच एक नई लड़ाई देखने को मिलेगी, क्योंकि हाल ही में आरजेडी के नेताओं ने जिस तरीके से नीतीश कुमार पर तंज कसा या नीतीश कुमार पर तमाम तरह के सवाल खड़े करते नजर आए, जिसमें उनका ये कहना था कि नीतीश बाबू पहले बिहार की तरफ ध्यान तो दें, प्रधानमंत्री बनना एक बड़ी बात रहेगी, बिहार में काम किया नहीं है, प्रधानमंत्री बनने की बात करें। अभी हाल ही में नीतीश कुमार जो बिहार में एक यात्रा लेकर निकले थे, इस यात्रा में तमाम ग्रामीण इलाकों का उन्होंने दौरा किया और वहाँ के जो लोग थे उन्होंने नीतीश कुमार को देखकर तमाम तरह की समस्याओं को बताया। पानी की समस्या, बिजली की समस्या, सड़क की समस्या, नौजवानों के लिए रोजगार की समस्या, बच्चों के लिए शिक्षा की समस्या, ऐसे तमाम समस्याएं जब नीतीश कुमार ने सुना तो उन्होंने लोगों को आश्वासन दिया। लेकिन जनता का ये कहना है कि सरकार इतने वक्त से आश्वासन दे रही है और आरजेडी का ये कहना है कि नीतीश की वजह से तेजस्वी का जो लहर है या तेजस्वी की जो छवि वो खराब हो रही है। तो अब आरजेडी वर्सेस जेडीयू की इस लड़ाई में नीतीश कहीं ना कहीं बाहर होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि जनता हो या पार्टी के तमाम बड़े नेता वो जिस तरीके से तेजस्वी को सीएम पद सौंपने की बात कर रहे हैं, तो क्या आने वाले वक्त में तेजस्वी अगर सीएम कमान संभाल लेते हैं तो क्या पार्टी से जो है पूरी तरह आउट हो जाएंगे नीतीश कुमार, और क्या बिहार की सियासत में ये एक बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा? आगे जो भी बिहार से जुड़ा अपडेट रहेगा इस पर लगातार बात करते रहेंगे। लेकिन एक सवाल ये भी है कि क्या सपना नीतीश कुमार जो प्रधानमंत्री बनने का देख रहे हैं वो पूरा हो पाएगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।